हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Cricket Expert में। दोस्तों, बांग्लादेशी क्रिकेट टीम इस समय वेस्टइंडीज के दौरे पर है और दोनों ही देशों के बीच टेस्ट सीरीज और टी ट्वेंटी सीरीज के समाप्त होने के बाद अब बारी odi मैचों की सीरीज की है। इस सीरीज में तीन मुकाबले खेले जाएंगे दोनों ही देशों के बीच और ये तीनों मुकाबले एक ही वेन्यू पर खेले जाएंगे। गुयाना में स्थित प्रोविडेंस क्रिकेट स्टेडियम पर ये तीनों ही odi मुकाबले खेले जाएंगे। पहला odi मुकाबला 10 जुलाई को, दूसरा 13 और तीसरा 16 जुलाई को इन दोनों देशों के बीच में खेला जाएगा। और आज के इस वीडियो में हम Providence Cricket Stadium Guyana के पिच का प्रीव्यू करेंगे। आपको बताएंगे कि ये पिच इस सीरीज में कैसा रंग दिखाएगी और पिच का इस खेल पर क्या इम्पैक्ट पड़ने वाला है। तो वीडियो काफ़ी नॉलेजेबल होने वाला है, वीडियो को बिना कहीं स्किप किए हुए अंत तक जरूर देखिएगा। इससे पहले दोस्तों आपसे कहना चाहेंगे, चैनल को अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन के बेल पर ऑल वाला बटन जरूर ऑन कर लीजिए, क्योंकि अगर आप क्रिकेट को पसंद करते हैं तो चैनल के माध्यम से क्रिकेट संबंधी सारी छोटी बड़ी अपडेट आपको देने के साथ साथ सभी मैच की बेस्ट ड्रीम इलेवन टीम भी बिल्कुल फ्री में आपको दी जाती है। दोस्तों हम बात करें Providence Cricket Stadium Guyana के पिच के बारे में, तो ये धीमा पिच है। बताएंगे इसके बारे में पूरा डिटेल कि ये कब कैसा खेलेगा। आइए अभी देखते हैं इस पर हुए मुकाबलों का क्या रिपोर्ट कार्ड देखने को मिला है। तो इस वेन्यू पे कुल मिला के अब तक 22 odi मुकाबले हुए हैं, जिसमें पहले इनिंग में बैटिंग करने वाली टीम ने 13 मुकाबले जबकि दूसरे इनिंग में बैटिंग करने वाली टीम ने 8 मुकाबले जीते हैं। बात करें एवरेज स्कोर की तो पहले इनिंग में 225 का जबकि दूसरे इनिंग में एक सौ तिरानवे रन का एवरेज स्कोर देखने को मिलता है। इस वेन्यू का हाईएस्ट टोटल जो है वो चेज करते हुए बनाया गया था वेस्ट इंडियन टीम के द्वारा पाकिस्तानी टीम के खिलाफ, और उनचास ओवरों में 309 रन बनाते हुए सक्सेसफुली चेज किया था। तो वहीं पर लोएस्ट टोटल में कैरेबियन टीम पाकिस्तान के ही सामने मात्र अंठानवे रनों पर ऑल आउट हो गई थी इकतालीस ओवरों में। वहीं इस वेन्यू पर हाईएस्ट स्कोर चेज जैसा कि हमने बताया वो कैरेबियन टीम का है, जिन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ 309 रन बनाए थे, जबकि लोएस्ट रन डिफेंड में दक्षिण अफ्रीकी टीम ने कंगारू टीम ऑस्ट्रेलिया के सामने अपने एक सौ नवासी रन के टारगेट को भी सक्सेसफुली चेज कर लिया था। वैसे वेस्टइंडीज और बांग्लादेश के बीच odi मुकाबलों में हेड टू हेड रिकॉर्ड अगर हम देखें तो दोनों देशों के बीच कुल मिला के इकतालीस मुकाबले हुए हैं, जिसमें 21 मुकाबलों में कैरेबियन टीम ने तो 18 मुकाबलों में बांग्लादेशी टीम ने बाजी मारी है। दो मुकाबलों का रिजल्ट नहीं निकल सका है। वहीं पर बात करें इस वेन्यू पर दोनों टीमों के परफॉर्मेंस के बारे में तो इस वेन्यू पर कुल मिला के जो 22 odi इंटरनेशनल मुकाबले हुए हैं उसमें से 15 मुकाबलों में कैरेबियन टीम ने भाग लिया है और इन 15 मुकाबलों में 7 मुकाबलों में जीत मिली है, जबकि 8 मुकाबले हार का मुंह देखना पड़ा था वेस्ट इंडियन टीम को।
जबकि बांग्लादेशी टीम भी इस वेन्यू पर कुल मिला के तीन मुकाबले खेल चुकी है, जिसमें दो में जीत और एक में हार का मुंह देखना पड़ा था। वैसे इस वेन्यू पर बांग्लादेश और वेस्टइंडीज के बीच भी दो मुकाबले हेड टू हेड हुए हैं और इन दोनों मुकाबलों में दोनों ही देशों को एक जीत और एक हार से संतोष करना पड़ा था। इस पिच की बात करें दोस्तों तो ये धीमा पिच है, यहाँ पर बल्लेबाजों को तो अच्छी मदद मिलेगी ही, स्पिनर गेंदबाज यहाँ पर काफ़ी हावी होंगे, थोड़ा सा गेंद रुकेगी, फंसेगी और थोड़ा सा स्कोर करना भी इतना आसान नहीं रहेगा। वैसे ये कंडीशन कौन सी टीम के लिए ज़्यादा फायदेमंद रहेगी, आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।